आज हम डिविटल मौाश्र मीटर की साहीता से पैडी का मौाश्र कैसे चेक करते हैं इसके बारे में आपको बताएंगे जब कभी हम मौाश्र मीटर की साहीता से किसी भी कमोडिटी का मौाश्र çek करते हैं तो सरुप्रथम हम उसमें से foreign materials को separate कर देते हैं यानि उससे अलग कर देते हैं हमने paddy का sample मौस्टर मीटर के hopper में भरत दिया है अब इस hopper को हम मौस्टर मीटर के ऊपर arrange करेंगे तो जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने मौस्टर मीटर के cavity के ऊपर इस hopper को arrange कर दिया अब हम इसके lever को unlock करेंगे ताकि sample हमारा मौस्टर मीटर के cavity के अंदर चला जाए हमने इसके hopper को हटा लिया अब scale की सहायता से उपर आए हुए sample को बराबर कर लेंगे इसके बाद में हम यहाँ देखेंगे कि serial number कितने पर paddy है तो जैसा कि इस मौस्टर मीटर में serial number 3 पर paddy है और full volume हमने इसमें डाला है तो हम 3 number का button दबाएंगे और इसे तब तक दबा कर रखना है जब तक हमारे paddy का मौस्टर स्क्रीन पर दिखाई न देने लगे तो जैसा कि आप हमारे स्क्रीन पर देख पा रहे हैं 9.99% यही हमारा paddy का मौस्टर हुआ झाल